सभी Ration card धारकों के लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है कि अभी आप लोग जो है घर बैठे अपना जो Ration card है उसमें mobile number link कर सकते हैं। और आपके Ration card में जितने भी लोग हैं, मान लीजिए आपके Ration card में आपके पिताजी हैं, आपके माताजी हैं, आप हैं, आपकी बहन है, आपके भाई हैं, तो सभी का जो mobile number है वो आप लोग यहाँ पे link कर सकते हैं। और हर एक व्यक्ति का जो mobile number है वो यहाँ पे link होना शुरू हो चुका है। और ये जो आप लोग का mobile number link किया जा रहा है दोस्तों, इसके लिए आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं होगी। आप घर बैठे खुद से जो है एक ऐप के माध्यम से अपना जो mobile number है उसको यहाँ पे link कर पाइएगा। भारत सरकार की तरफ से मेरा राशन 2.0 जो है एक ऐप यहाँ पे लॉन्च किया गया है और उस ऐप के माध्यम से जितने भी Ration card धारक हैं उनको बहुत सारा सुविधा का यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है कि कौन कौन सा सुविधा यहाँ पे मिलता है तो इस पर मैंने जो प्रॉपर पूरा आप लोगों का फुल रिव्यू के साथ वीडियो बना रखा है। अभी आप लोग को थंबनेल जो यहाँ पे दिख रहा होगा उस वीडियो को जाकर देख लीजिए, आपको सारा जानकारी मिल जाएगा इस ऐप के बारे में। और इसी ऐप के माध्यम से आप लोग जो mobile number है उसको भी यहाँ पे अपडेट कर पाइएगा। किस तरीके से mobile number update होता है वो मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप जो पूरा जरूर देखेगा और जरूर जो है आप लोग अपने Ration card में mobile number link कर लीजिए, ताकि Ration card का कोई भी अपडेट आए या फिर Ration card में कुछ भी आप लोग का बदलाव होता है तो उसका जो सूचना है वो आप लोग को एसएमएस के माध्यम से दे दिया जाएगा। चलिए मैं आप लोग को जो पूरा प्रक्रिया दिखाता हूं, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे आप लोग को जो है एक subscribe का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको यहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग यहाँ पे दिखाते हैं कि किस तरीके से Ration card में आप लोग को mobile number जो है अपना link करना है। तो Ration card में mobile number link करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। वहां पे जाकर आप लोग को लिखना है मेरा राशन। यहाँ पे जो आप लोग को मेरा राशन दिख रहा है ये आप लोग यहाँ पे सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे आप लोग को जो ऐप है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और ये मेरा राशन 2.0 का जो नया ऐप है वहाँ पे लॉन्च किया गया है। तो सबसे पहले तो आपको इस ऐप को जो यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। अब यहाँ पे जो आप लोग का Ration card में mobile number link हो रहा है वो हर एक सदस्य कहाँ पे हो रहा है, यानी कि आपके Ration card में 5 लोग हैं, 6 लोग हैं, सभी का जो आप लोग का mobile number है वो आप यहाँ पे link कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है। ओपन पे आपको जो क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा कुछ इस तरीके से आप लोग का यहाँ पे जो ऐप है वहाँ पे ओपन होगा। और सबसे पहले आप लोग को रजिस्ट्रेशन के लिए बोला जाएगा। रजिस्ट्रेशन में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आप लोग को अपना आधार नंबर डालना है। फिर आपके आधार रजिस्टर mobile number पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आपको यहाँ पे सबमिट करना है। मैंने यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो डायरेक्टली हम यहाँ पे लॉगिन करते हैं, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने जो है ऐप में यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे देख पाओगे एक ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेगा पेंडिंग मोबाइल अपडेट। तो यहाँ पे इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो है mobile number update करने के लिए जो है किनका किनका यहाँ पे पेंडिंग है। तो मेरे जो है Ration card में लोग हैं वो 4 लोग हैं। तो यहाँ पे देखिए 4 आप लोग यहाँ पे शो कर रहा है, मेरा किसी का भी यहाँ पे mobile number link नहीं है। तो यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से आएगा, ओके पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आपको जो डिटेल है वहाँ पे शो कर देगा और चारों लोगों का जो नाम है वहाँ पे शो कर रहा है।
अब यहाँ पे जिनका भी आप लोग को mobile number link करना है उनका जो यहाँ पे व्यू का ऑप्शन है इस पर आपको जो क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देख पाओगे नीचे आप लोग को mobile number का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अपना mobile number डालकर आपको सबमिट पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पे जो mobile number डाल लेता हूँ उसको सबमिट करके आपको दिखाता हूँ। तो अब जैसे आप यहाँ पे सबमिट कीजिएगा आपके mobile number पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आप लोग को यहाँ पे डालना है, थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए आप लोग का ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुली का ऑप्शन है, ओके पे आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख पाओगे your request has been successfully submitted to district food and supply officer. तो यहाँ पे आपका जो रिक्वेस्ट है वहाँ पे जो है सबमिट हो चुका है। ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे वापस आ जाइएगा और यहाँ पे पहले जो आप लोगों का व्यू का ऑप्शन था जिनका आप लोगों ने यहाँ पे link किया है उनका व्यू वाला जो ऑप्शन है वहाँ पे खत्म हो चुका है। अब इसका जो स्टेटस है वो आपको किस तरीके से चेक करना है, तो आपको वापस आना है और यहाँ पे थ्री लाइन दिखेगा, इस पर आपको जो क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग को हिस्ट्री का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको जो क्लिक करना है और यहाँ पे देख पाओगे आप लोग का mobile number update करने के लिए हमने डाला है, अभी पेंडिंग यहाँ पे शो कर रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आप जो है सारा कुछ यहाँ पे चेक कर पाइएगा। और यहाँ पे जो डेट है वो आप लोग यहाँ पे शो कर देगा कि कब आप लोगों ने mobile number link करने के लिए दिया है। तो हर एक परिवार के जो सदस्य हैं उनका mobile number आप link कर सकते हैं और ये जो है पूरा प्रक्रिया आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। मैंने आप लोग को स्टेप बाय स्टेप दिखा दिया है, सभी का mobile number आप यहाँ पे link कर लीजिए, जिनका भी आप लोग का mobile number link करना है उनका आप यहाँ पे link कर पाइएगा।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि किस तरीके से आप लोग को जो है Ration card में अपना mobile number link करना है, पूरा जानकारी मैंने आप लोग को यहाँ पे दिखा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, subscribe करिए हमारे चैनल को, साथ ही साथ इस वीडियो को, ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।